हेलो, हेलो, आवाज़ आ रही है आप लोगों को? हेलो, हेलो, आवाज़ क्लियर है? एक बार बता दीजिएगा आवाज़ क्लियर आ रही है? वॉइस और विजुअल दोनों क्लियर है, ऑडियो वीडियो क्लियर है, एक बार बता दीजिएगा। Good morning, good morning, good morning, सब क्लियर है। Okay, good morning to all of you. Okay, तो तैयार हैं आप टेस्ट के लिए? Full Length Test 17 है और 17 पे क्या होता है? 17 पे होता है खतरा, ठीक है। तो संभाल के अटेम्प्ट कीजिए, 17 पे खतरा है। Good morning, good morning. Hello star, बड़े दिनों बाद आप दिखाई दिए, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और चलिए हम शुरू करते हैं हमारा कारवां all India UPSC EPFO full length test 17 और 16 अभी तक हो चुके हैं, जिसमें किसी का अच्छा स्कोर है, किसी का बुरा स्कोर है। तो जैसा भी है, अब आपको अच्छे से अच्छा करना है जी, काम ज़्यादा है। ओके, गुड मॉर्निंग शिखा, बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं आपके। तो जिसके भी अच्छे नंबर हैं उसको और अच्छा करने की ज़रूरत है, और जिसके कम हैं उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। 11:05 के लिए मैंने बोला था आपसे, 11:10 हो गई थोड़ा। Welcome welcome. तो टेक्नोलॉजी भी कभी थोड़ा बहुत टाइम ले लेती है, स्टार्ट करने में भी 1-2 मिनट लग जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आंसर की पता नहीं आप लोग क्यों पूछते हैं, हर टेस्ट के नीचे उसकी पीडीएफ रहती है आंसर की की, पता नहीं क्यों नहीं मिलती है आपको, उसके साथ नहीं रहती या टिक फॉर्मेट में नहीं रहता, क्योंकि फिर पढ़ने में दिक्कत आती है इसलिए। लेकिन आंसर की तो साथ में रहती है।
जो टेस्ट, इसीलिए तो उसमें चैट बंद की हुई है, जो आपको पीडीएफ मिलेगा टेस्ट का उसके नीचे ही आंसर की रहेगी, ठीक है। जो टेस्ट रहेगा उसके नीचे ही आंसर की मिल जाएगी आपको। बिल्कुल सब कुछ टेलीग्राम पे ही है, चाहे कोई पीडीएफ हो चाहे टेस्ट हो, सब कुछ टे-, टेलीग्राम पे अवेलेबल है। तो चलिए ऑल सेट, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और देखते जाइए क्या सही क्या गलत। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Okay, all set. Question number 1, which one of the following is synonym of the word written in capital letters? Mark Antony's eulogy of Caesar is finally recorded by Shakespeare of his play. Good morning, good morning, प्रणाम। <clears throat> तो first question, Mark Antony's eulogy, eulogy का आपको सिनोनिम बताना है, सिनोनिम बताना है और जो <clears throat> कैपिटल लेटर में है उसका, यानी यूलोजी का। मॉर्निंग रेवती, तो आपको यूलोजी का बताना है सिनोनिम। <clears throat> क्या आंसर है इसका? प्रेज, ठीक है, तारीफ करना इसका आंसर होता है, तो प्रेज इसका आंसर है eulogy. Next question, you are a very recalcitrant person. तो रिकैल्सिट्रेंट का मतलब क्या होता है? रिकैल्सिट्रेंट का मतलब you are a very recalcitrant person, आप इंस्पायरिंग हो, आप जोवियल हो, आप स्टबन हो या आप प्राउडी हो। तो क्या होता है रिकैल्सिट्रेंट का मतलब? स्टबन, रूड आदमी, हार्ड टू प्लीज, ठीक है, recalcitrant, stubborn. Next question, Reema is a plausible lady. Reema जो है वो एक प्लॉजिबल लेडी है, इसका सिनोनिम क्या है प्लॉजिबल का? प्रेसवर्थी, बिलीवेबल, ब्यूटीफुल या friendly. Reema is a plausible lady, तो रीमा कैसी औरत है? प्रेजवर्दी है, बिलीवेबल है, ब्यूटीफुल है या फ्रेंडली है?
जितने लोग प्रेजेंट हैं उसके हिसाब से आंसर बहुत धीरे आ रहे हैं। तो इसका आंसर है बिलीवेबल। प्लॉसिबल मतलब होता है बिलीवेबल, ट्रस्टेबल, ठीक है। तो रीमा कैसी एक ट्रस्टेबल है, ऑप्शन नंबर 2 गलत हुआ, सभी का ध्यान रखें, प्लॉसिबल मीन्स बिलीवेबल। नेक्स्ट है she was overstrung before the performance. वो परफॉर्मेंस के पहले ओवर स्ट्रंग थी। एंटोनिम, एंटोनिम यहाँ पे बताना है आपको, एंटोनिम यहाँ पे बताना है आपको, ओवर स्ट्रंग का एंटोनिम, एंटोनिम यहाँ पे बताना है। तो क्या थी वो परफॉर्मेंस के पहले? वो थी ओवर स्ट्रंग, मतलब बहुत परेशान थी, तो इसका एंटोनिम क्या होगा? काम, ठीक है, शांत थी। Next question, he fell foul of me when I asked him to apologise to his teacher. He fell foul of me when I asked him to apologise his teacher. तो फेल फॉल ऑफ मी का अर्थ क्या है यहाँ पे, उसका आपको एंटोनिम बताना है। ध्यान रखिए, एंटोनिम बताना है। He fell foul of me का आपको एंटोनिम बताना है। गुड मॉर्निंग राजेश। तो क्या आंसर है एंटोनिम? इसका आंसर है made friends with me. Fell foul of me का मतलब मुझसे दुश्मनी कर ली, तो इसका antonym made friends with me, option 3। Next question, the committee rejected his ludicrous proposal. Committee rejected his ludicrous proposal. Committee ने उसका ल्यूडिक्रस प्रपोजल जो है वो रिजेक्ट कर दिया। एंटोनिम आपको बताना है। जो लोग पीछे चल रहे हैं क्वेश्चन में, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी आप साथ में चलें, बाद में बचे हुए क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लें। तो लूडिक्रस का एंटोनिम है रीजनेबल, आप ऑड मैन आउट से भी कर सकते हैं। जो रीजनेबल नहीं था उसको रिजेक्ट कर दिया, तो इसका एंटोनिम क्या है? रीजनेबल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बतानी है error. The modern office block sticks out like a sore thumb among the old buildings in the area. The modern office block sticks out like a sore thumb among the old buildings in the area.
एरर आपको बताना है सेवंथ क्वेश्चन। तो इसका आंसर है नो एरर, कोई एरर नहीं है इसमें। The modern office block sticks out like a sore thumb among the old buildings in the area. कोई एरर नहीं है, नो एरर जी, no error. Next question, the two books are the same except for the fact that this has an answer in the back. Good morning Sapna. तो क्या आंसर है यहाँ पे? The two books are the same except for the fact that this has an answer in the back. क्या आंसर है? कुछ लोगों का सही है। क्या आंसर है इसका? Option number 3, has an answer in the back की जगह क्या होना चाहिए? एट द बैक, ठीक है, एट द बैक होना चाहिए। Has an answer at the back. Next question, the PM's good books won him the election, but he has still to prove that he is not just pretty face. बिल्कुल वहां पे एट होना चाहिए था, एट द बैक होना चाहिए था। और पीएम की गुड बुक्स ने उसको इलेक्शन तो जिता दिया, लेकिन he has still to prove that he is not a just pretty face. He is not a just pretty face. क्या आंसर है? Option 3, he is not just a pretty face होना चाहिए, जस्ट पहले आना चाहिए। He is not just a pretty face होना चाहिए, ठीक है। Next question, the art of secret writings को क्या बोलते हैं? वन वर्ड है आपके लिए, the art of secret writings क्या बोलते हैं इसको? डैक्टिलोग्राफी, साइफर, यूजेनिक्स या acoustics. The art of secret writings, तो क्या आंसर है टेंथ का? साइफर, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, क्या आंसर है? Cipher. Next question, a group of flies और लोकस, बीज, आंट्स, इसको क्या बोलते हैं? A group of flies, locust, bees, ants, क्या बोलते हैं इसको? इलेवेंथ क्वेश्चन, स्वाम। ठीक है, क्या आंसर है? Option two, swarm. Next question, as the train dash the passengers ran here and there. As the train dash the passengers ran here and there, क्या फ्रेजल वर्ब आएगी? Pulled on, pulled in, pulled down या पुल्ड एट। लाइक्स का नंबर बहुत कम है तो लाइक्स भी करते रहिए और आंसर दीजिए। As the train dash the passengers ran here and there, क्या आंसर होगा? Pulled in, option two, pulled in. जैसे ही ट्रेन आई वैसे ही लोग इधर उधर भागे, पुल्ड इन। तो ट्रेन के आने के लिए यूज होता है pulled in, pull in. Next question, the politicians should not try to work dash communal frenzy. Appropriate preposition आपको बतानी है। The politicians should not try to work dash communal frenzy. ठीक है, तो क्या आंसर होगा इसका? हेलो अंकित, तो पुल्ड इन वहां पे आंसर था, यहां पे आंसर क्या है? Politicians should not try to work dash communal frenzy. Work up यहाँ पे आंसर है ऑप्शन थ्री। पॉलिटिशियंस को भावनाएं नहीं भड़कानी चाहिए, तो यहाँ पे भावनाएं भड़काने के लिए, इंस्टिगेट करने के लिए क्या आता है? वर्कअप। ठीक है, next question, she always reminds me of her mother since she dash her mother.
वर्कआउट का मतलब होता है प्रॉब्लम सॉल्व करना, वर्कअप का मतलब होता है भावनाएं भड़काना। तो वो हमेशा मुझे उसकी मम्मी की याद दिलाती है क्योंकि वो उसकी मम्मी के look after, takes after, takes on, looks down. क्या आंसर होगा यहाँ पे? टेक्स आफ्टर या रिजेम्बल। वो उसकी मम्मी की याद दिलाती है क्योंकि वो उनके जैसी लगती है। लुक्स आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, टेक्स आफ्टर मतलब उनके जैसा लगना, ठीक है। तो टेक्स आफ्टर आएगा, वो उनके जैसी लगती है इसलिए मुझे याद दिलाती है। Next question, man has grown so clever that it is difficult to set in, see through, see for, see in. Level of difficulty high है, मैंने पहले ही कहा था 17 पे खतरा होता है, तो 17 को ध्यान से अटेम्प्ट कीजिए बहुत सोच समझ के। तो man has grown so clever that it is difficult to dash his tricks, see through, see through his tricks. उसकी ट्रिक्स को समझ पाना बड़ा मुश्किल है। आदमी इस तरीके से करता है कि उसकी ट्रिक्स को समझ पाना बड़ा मुश्किल है। तो क्या आंसर है? See through. Next question, the poor look dash financial help from the government. तो पुअर जो हैं वो गवर्नमेंट की तरफ देखते हैं। Look on, look in, look for या लुक टू। क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा लुक टू, रिलाई अपॉन या फिर किसी की तरफ आपको, आप रिलाई करते हो उसके लिए आता है लुक टू। उस पर आप रिलाई करते हो कि वो आपको चीज़ें देगा। तो गरीब जो हैं वो फाइनेंशियल हेल्प के लिए सरकार की तरफ देखते हैं, look to. Next question, the speech of our leaders are not sincere, they are intended to play the gallery. They are intended to play the gallery.
तो क्या आएगा? स्पीचेस जो है हमारे लीडर की वो सिंसियर नहीं है, they are intended to play the gallery. Play the gallery का मतलब क्या होता है? Take talking in a light manner. Hello Saurabh, स्वागत है आपका। तो क्या है यहाँ पे? स्वागत है आपका के बाद मेरे मुंह से अभी निकलने वाला था कौन बनेगा करोड़पति में। <laughs> तो यहाँ पे क्या आंसर है? Speeches of our leaders are not sincere, they are intended to play the gallery. क्या आंसर है? To gain cheap popularity, to gain cheap popularity, ठीक है। प्ले द गैलरी का मतलब होता है to gain cheap popularity. Next question, a victory in Kargil war proved a shot in the arm of our defence force. Victory in Kargil war जो है वो साबित हुई एक shot in the arm. Shot in the arm का मतलब क्या होता है? तो शॉट इन द आर्म का मतलब क्या होता है? समथिंग एनकरेजिंग, ठीक है, एनकरेज करने वाला, ये होता है शॉट इन द आर्म का मतलब encouraging. Next question, let him dance, let him dance, question tag. English गलत हो रही है तो ध्यान दीजिए क्यों गलत हो रही है। तो लेट हिम डांस का क्वेश्चन टैग आपको बताना है। तो क्या आंसर है यहाँ पे? विल यू, जब हिम आता है लेट के साथ तो आता है यू, ठीक है, let him dance will you. Next question, nothing has improved, nothing has improved, has it, is it, have they या हैवंट दे। कुछ भी इंप्रूव नहीं हुआ है, क्या आएगा क्वेश्चन टैग?
क्या क्वेश्चन टैग आएगा? Nothing has improved have they, पहले से ही नेगेटिव है तो नेगेटिव तो आएगा नहीं, और नथिंग हैज इम्प्रूव्ड के लिए क्या आता है? हैव दे, प्लूरल में आता है, ठीक है, have they. Next question, peasant movement is associated with ignored appeals for remission of land revenue in case of crop failure by the government. अंकित, मैं राजस्थान से हूं, तो यहाँ पे पीजेंट मूवमेंट का क्वेश्चन आ गया है। English आपको परेशान कर रही थी, English खत्म हो चुकी है, ठीक है। अब बताइए कौन सा किसान आंदोलन है जो संबंधित है लैंड रेवेन्यू को लेके, जो, जो मतलब फसलों के फेल हो जाने पर, फसल नष्ट हो जाने पर किसानों की अपील को इग्नोर करने के कारण कौन सा आंदोलन हुआ था? खेड़ा सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह। तो चलिए आप आंसर कर पा रहे हैं History में, आंसर है खेड़ा सत्याग्रह, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, खेड़ा सत्याग्रह ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैच करना है पबना एग्रेरियन अपराइजिंग को उसके लीडर से, इंडिगो को उसके लीडर से और पागलपंथी को उसके लीडर से। बेसिकली ये सारे पीजेंट मूवमेंट्स हैं जिनके लीडर से आपको इनको मैच करना है। तो क्या आंसर है इसका? One three two, one three two Pabna, Shahchandra Roy, Indigo Digambar Biswas और पागलपंथी करम शाह टीपू शाह, ठीक है। Next, which of the following happened in the last, इनमें से सबसे लास्ट में कौन हुआ? अहमदिया, चंपारण, पबना और depressed class movement by doctor B R Ambedkar. सबसे लास्ट में कौन हुआ? Thank you Rahul.
ओके राकेश, आंसर दीजिए। Rakesh, which of the following happened in the last, सबसे लास्ट में कौन सा हुआ? Depressed class movement by doctor B R Ambedkar, ये सबसे लास्ट में हुआ, option 4। Relatively easy question इस पेपर के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बुक किसने लिखी? Ranade Gandhi and Jinnah. Ranade Gandhi and Jinnah, ये बुक किसने लिखी है? तो आंसर है यहाँ पे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। लगातार दो क्वेश्चंस के आंसर बी आर अंबेडकर हैं। रानाडे गांधी एंड जिन्ना किसने लिखी है? B R Ambedkar. Next question, Montfort reforms की चर्चा करने के लिए एक स्पेशल सेशन बुलाया गया अगस्त 1918 में, किसकी प्रेसिडेंसी में? किसकी प्रेसिडेंसी में बुलाया गया सेशन? मजहरुल हक, जे बी कृपलानी, हसन इमाम, रास बिहारी बोस। अगस्त 1918। वेरी गुड, आपके पापा ने आपको टेस्ट देने के लिए उठाया, बहुत अच्छी बात है। तो उनको भी पता है कि टेस्ट आने वाला है only selection पे 11 बजे, बहुत अच्छी बात है। तो क्या आंसर है इसका? हसन इमाम, ऑप्शन नंबर 2। हसन इमाम की अध्यक्षता में बैठक हुई थी अगस्त 1918 में डिस्कस करने के लिए, जिसमें रिजेक्ट कर दिया था कि एकदम बेकार है। ठीक है। The book the nation as mother and other visions of nationhood, ये किसने लिखी है? पीडीएफ बिल्कुल आपको मिलेगी टेलीग्राम ग्रुप पे। पीडीएफ यार मैं मेरे पास रख के क्या करूंगा, सारी टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाती हैं, दुनिया भर का मटेरियल वहां पड़ा हुआ है, टेंशन क्यों लेते हो, जाके देखो बस। The nation as mother and other visions of nationhood किसने लिखी है ये?
Sugata Bose, option 3, Sugata Bose. Next question, who was the president of All India Khilafat Committee in November 1919 when a call was made for the boycott of British goods? British goods के बायकॉट के लिए जब एक कॉल दिया गया तब ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी का प्रेसिडेंट कौन था? शुभम, वाईफाई नहीं चल रहा है। <clears throat> ऑनलाइन एजुकेशन में बस यही प्रॉब्लम है कि सारी चीज़ें सही काम करनी चाहिए। तो क्या आंसर है यहाँ पे? एम के गांधी, ऑप्शन 3। ये सब जगह प्रेसिडेंट रहे, अनटचेबल हो, खिलाफत हो, ठीक है। Next question, in which of the following newspaper boycott declared in 1905? 1905 में बायकॉट कौन से पेपर में डिक्लेयर हुआ? तो क्या आंसर है इसका? संजीवनी, ठीक है, Sanjeevani option 2। Next question, Indian Unrest is the book in which Tilak has been featured as responsible for the agitational politics in India. Indian Unrest वो किताब जिसमें तिलक जी को <clears throat> जिम्मेदार ठहराया गया भारत में आंदोलन के लिए, ये किसके द्वारा लिखी गई है? लॉर्ड मॉन्टेग्यू, लाला लाजपत राय, शशि थरूर या वैलेंटाइन चिरोल? <clears throat> किसने लिखी है इंडियन अनरेस्ट जिसमें तिलक जी को जिम्मेदार ठहराया गया एजिटेशनल पॉलिटिक्स के लिए? Valentine, Valentine, very good, Valentine सबको पता है, 14 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सारे Full Length Test की पीडीएफ डिलीट हो गई तो ग्रुप में आपको फिर से मिल जाएगी, ग्रुप में तो अवेलेबल है ना, लैपटॉप ही तो खराब हुआ है, ग्रुप तो चालू है। सेवा सदन बी एम मालाबारी ने अपने दोस्त के साथ शुरू किया, उनके दोस्त का नाम क्या था? लाला मुंशीराम, दीवान दयाराम गिडूमल, शिव दयाल साहब।
करंट के लिए अंकित मैराथन क्लास है छः घंटे की, जिसमें पूरा करंट कवर किया है। उसके साथ में आप मंथली मैगजीन्स को फॉलो कर लीजिए, करंट के लिए बेस्ट सोर्स है। तो कौन थे जो बी एम मालाबारी जी के दोस्त थे? एक साथ सारे पीडीएफ मेरे पास भी नहीं है। 22 मार्च से आप लोग देखेंगे, डेट वाइज चाहिए, मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन के बाद में। तो दीवान दयाराम गिडूमल यहाँ पे आंसर है ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीडीएफ के लिए आप क्या करिए, ग्रुप में जाइए बाय डेट, 22 मार्च से लेके जितने भी संडे आए हैं वो सारे संडे पे आपको मिलेगा, ठीक है। पहला टेस्ट 15 मार्च, दूसरा 22 मार्च, उसके बाद जितने भी संडे हैं हर संडे पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो क्या आंसर है इसका? College party and Mahatma party दो डिफरेंट ग्रुप थे, कौन से समाज के अंतर्गत? ब्रह्म समाज, आर्य समाज, परमहंस मंडली या धर्म सभा? किसके अंतर्गत कॉलेज पार्टी और महात्मा पार्टी दो ग्रुप बन गए थे? तो इसका आंसर है आर्य समाज, ठीक है। आर्य समाज के अंदर ये दो ग्रुप थे, कॉलेज पार्टी और महात्मा पार्टी, और डीएवी कॉलेज के सिलेबस को लेके इनके बीच में दिक्कत हुई थी। Next question, which of the following supporter of Deoband school supported inclusion of English language? Like कि आप इतनी टेंशन मत लो, जिसको करना होगा वो करेगा, नहीं करना होगा नहीं करेगा। आप अपने टेस्ट पे ध्यान दो, टेस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके नंबर आने चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, लाइक इंपॉर्टेंट नहीं है, वहाँ पे आपका सिलेक्शन होना चाहिए। तो देवबंद स्कूल को किसने सपोर्ट किया? सॉरी, देवबंद स्कूल का कौन सा सपोर्टर था जिसने English लैंग्वेज के इंक्लूजन को सपोर्ट किया और नदवातुल उलेमा को जो है स्थापित किया? नदवातुल उलेमा को स्थापित किया महमूद अल हसन, शिबली नुमानी, सैयद अहमद खान या राशिद अहमद गंगोही। कौन था वो जो देवबंद में रहता था लेकिन इंक्लूजन को उसने सपोर्ट किया English के और नदवातुल उलामा की स्थापना की? क्या आंसर है इसका? आंसर है शिबली नुमानी, ऑप्शन नंबर टू, शिबली नुमानी। ये क्वेश्चन गलत है काफी लोगों का, अभी तक History सही चल रही थी तो देखिए इसको, ठीक है। Next question, which of the following organisation protested against the reduction of age limit for candidates of Indian Civil Services examination in 1877? 1877 में किसने सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की जो एज है उसको कम करने का विरोध किया? <clears throat> उसको कम करने का विरोध किया। The Indian Association of Kolkata, the East Indian Association, the Indian League या लैंड होल्डर्स सोसाइटी, किसने ऐसा किया? क्या आंसर है इसका? The Indian Association of Kolkata, ठीक है, option 1। Next question, Saurashtra weekly Gujarati newspaper 1921 में किसके द्वारा पब्लिश किया गया? सौराष्ट्र वीकली, क्या आंसर इसका? जेवर चंद मेघनानी, ऑप्शन 3, ऑप्शन 3 सौराष्ट्र वीकली, जेवर चंद मेघनानी। नेक्स्ट है वैनगार्ड कम्युनिस्ट जर्नल किसके द्वारा पब्लिश किया गया? S A Dange, Bipin Chandra Pal, M N Roy या गोपाल बंधु। वैनगार्ड कम्युनिस्ट जर्नल किसके द्वारा पब्लिश किया गया? क्या आंसर है वैनगार्ड का? M N Roy, option 3। तो History आपकी खत्म हो गई है, देखिए History में कैसा हाल है। और आगे चलते हैं Polity की तरफ। The vice president can be removed from office before completion of his term in which of the following manner. उपराष्ट्रपति को अपने पद से हटाया जा सकता है उसके टर्म के पूरा होने के पहले किस तरीके से? <clears throat> प्रेसिडेंट की तरह उसको इम्पीच किया जाता है, या फिर एक राज्यसभा रिजोल्यूशन पास कर दे स्पेशल मेजोरिटी से और लोकसभा उसको एग्रीड करे, या फिर सिंपल मेजोरिटी से, या फिर एब्सोल्यूट मेजोरिटी से। क्या आंसर है 36 का?
इसका आंसर है 4, option 4, resolution of Rajya Sabha passed by absolute majority and agreed by Lok Sabha, option 4। Next question, the office of leader of house is mentioned in, जो ऑफिस है लीडर ऑफ द हाउस का, ये कहाँ मेंशन है? Leader of the house. Question सारे जो आपकी बुक्स हैं विपान चंद्रा और स्पेक्ट्रम इन्हीं से होते हैं, कुछ पीवाईक्यू कुछ गूगल से, कोई फिक्स पैटर्न नहीं है। तो क्या आंसर है 37 का? Rules of the house, office of opposition leader का लिया जाता है सेपरेट पार्लियामेंट्री स्टेच्यूट से, और ये लिया जाता है leader of the house, rules of the house. ठीक है जी, वाइस प्रेसिडेंट था वहां पे। <clears throat> 3 रॉन्ग आंसर पे 1 मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा आपका, 1/3 मार्किंग है। Next question, right to vote is not a fundamental right but a constitutional right. Prisoners and under trials in India don't have the right to vote. तो क्या सही है? क्या सही है? दोनों सही हैं, ठीक है, दोनों सही हैं यहाँ पे, बोथ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और प्रिजनर्स और अंडर ट्रायल्स को वोट का नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से एक्ट ने डिवाइड किया प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को ट्रांसफर्ड और रिजर्व सब्जेक्ट्स में? 39 क्वेश्चन, नीलम जी पीडीएफ्स जो हैं वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेंगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है सुमित UPSC EPFO, जो कमेंट में भी सबसे ऊपर मिलेगा आपको, वहीं पे इसकी आंसर की पीडीएफ सब कुछ आपको मिलेगा।
तो कौन से रिफॉर्म्स के द्वारा ये इंट्रोड्यूस किया गया कि प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को दो कैटेगरी में बांटा गया? आंसर है Montford, option number 2। Next question, when the constituent assembly met as a legislative body it was chaired by. जब कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में, विधायिका के रूप में मिलती थी, तब किसके द्वारा चेयर की जाती थी? मतलब एक संसदीय दल के रूप में जब मिलती थी तो किसके द्वारा चेयर की जाती थी? एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मेजोरिटी था वहां पर, ठीक है, कोई बात नहीं। तो जी, तो कंस्टिट्यूएंट असेंबली जब लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में मिलती थी तो उसके प्रेसिडेंट कौन, मतलब उसके जो चेयरमैन होते थे वो कौन होते थे? जी वी मावलंकर, ठीक है। और जब मिलती थी दूसरी तरीके से तो राजेंद्र प्रसाद, और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में G V Mavalankar. Next question, increase in the stock of capital is known as. Stock of capital में जो इंक्रीज होता है वो किस नाम से जाना जाता है? Capital loss, capital gain, capital formation या नन। जी, कॉन्स्टिट्यूशनल के तरीके से राजेंद्र प्रसाद और लेजिस्लेटिव के तरीके से जीवी मावलंकर। तो स्टॉक ऑफ कैपिटल इंक्रीज को क्या बोलते हैं? Capital loss, capital gain, capital formation या कुछ नहीं? तो क्या आंसर है इसका? Capital formation, option 3। Next question, basis of the difference between the concept of market price and factor cost. Basis of difference between concept of market price and factor cost क्या होता है?
तो आंसर है net indirect taxes option 2। ठीक है, मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट के बीच में क्या होता है? Net indirect taxes. Next question, which of these is a limitation in the measurement of social welfare using GDP at constant prices as an index? इनमें से कौन सी एक लिमिटेशन है measurement of social welfare using GDP at constant prices? Constant prices पे जब हम नापते हैं जीडीपी तो लिमिटेशन क्या है? Increase in population size, change in working condition, composition of production. बहुत देर बाद एक ठीक हुआ है, इतना टफ है, गलत हो रहे हैं। तो यहाँ पे सारे ही जो मैटर हैं वो लिमिटेशन है, increase in population size, change in working condition, composition of production, ठीक है, सभी। Next question, which of the following system governs note issuing in India? India में कौन सा सिस्टम है जिससे, जिसके द्वारा नोट इश्यू किए जाते हैं? प्रपोर्शनेट। <clears throat> जय हिंद इंडियन, जय हिंद, गुड मॉर्निंग स्पोर्ट्स तक। आप लोग अपनी आईडी में सही नाम रखेंगे तो बोलने में भी सही लगेगा। अब आपके सही नाम पता ही नहीं है, ऐसे ही बोलना पड़ता है। ये तो आपके चैनल का नाम है। तो कौन सा, अ, सिस्टम है इंडिया में जो फॉलो होता है? आंसर है मिनिमम रिजर्व सिस्टम ऑप्शन 2। ठीक है, तो इंडिया में कौन सा सिस्टम फॉलो होता है? Minimum reserve. Good morning Mayank. Paper tough है तो अच्छी बात है, टफ पेपर से ही पता लगता है कितनी तैयारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के बारे में सही नहीं है? प्रॉम्प्ट <clears throat> जी नाम सही है आपका, जीत। तो prompt corrective action, nature lover आपका नाम दीप्ति है, ओके, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा लेवल। तो क्या आंसर होगा इसका? प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन में क्या नहीं किया जाता, क्या सही नहीं है?
आंसर है provision to stop operation. Operations बंद नहीं कर देते। बिल्कुल Economy के Current Affairs से है, है ये क्वेश्चन। <clears throat> तो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन का मतलब होता है कि आप छोटा मोटा उसको बोलो, एस सी एन इशू करो, ठीक है। एनपीए की प्रॉब्लम से रिलेटेड ये है, और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन या डोनेशन या डिक्लेरेशन पे रोक लग जाती है, लेकिन बंद नहीं करते, ठीक है। Next question, which of the following perspective considers that an organization is the subsystem of a social system and is made up of two divergent groups, management and trade unions? जो ऑर्गेनाइजेशन है वो सोशल सिस्टम का सब सिस्टम है और ये बना है दो अलग-अलग ग्रुप्स से, management and trade union. SCN तो जारी होता है, उसमें वहां पे पूछा था गलत क्या है, तो 46 का आंसर क्या है? <clears throat> Current Affairs की जो मैराथन है उसमें Economy भी है शिबानी, उसमें सारी चीजें हैं। तो क्या आंसर है यहाँ पे? प्लूरलिस्टिक, ठीक है, ऑप्शन नंबर 2। यहाँ पे दो डाइवर्जेंट ग्रुप्स हैं, सिस्टम देख के आप सिस्टम मॉडल मत लगाइए, यहाँ पे दो डाइवर्जेंट ग्रुप्स बताए गए हैं, तो आंसर है pluralistic. Next question, which of the following subject comes under union list? कौन सा जो है वो यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आता है? यूनियन लिस्ट के अंतर्गत कौन सा आता है? कोई बात नहीं आयशा जी, गलत हो रहा है तो। क्या आंसर है? Option number 1, regulation of labour and safety in mines and oil fields. Next question, किसने आईआर सिस्टम को स्टडी करने के लिए 9 सिस्टम्स डेवलप किए? जी मैं नाश्ता कर रहा हूं आप लोगों के साथ। तो क्या आंसर है इसका?
नाइन सिस्टम्स किसने डेवलप किए? हाथ जोड़ रहे हैं कि ये तो सही हो जाए, लेकिन ये सही नहीं है आपका। रॉबर्ट कॉक्स इसका आंसर है। नाइन सिस्टम्स डेवलप किए रॉबर्ट कॉक्स ने। जिसको भी दिक्कत आ रही है, हर क्वेश्चन का आंसर डनलप लगा रहे हैं, वो जाके एक बार current affairs sorry industrial relation की मैराथन क्लास देखिए, उसमें दस सिस्टम बताए गए हैं, एक अकेला डनलप का नहीं है। तो union control of industry theory ये किसने दी है? जी दीप्ति, पूरे 120 क्वेश्चन होते हैं Full Length Test में। रॉबर्ट कॉक्स, क्या आंसर है? Union control of industry. GDH Cole, option number one. कहीं से नहीं ला रहे, सब आपकी किताबों से ही हैं। Next question, core of IR is nature and development of the conflict itself. IR की कोर क्या है? इसका नेचर और इसका पैदा होने का रीजन खुद ही इसकी कोर है। Industrial relation changes with the changes in society. Industrial relation change हो जाते हैं विद चेंज इन सोसाइटी। क्या आंसर है? आपका ही दिमाग बंद नहीं है, और भी लोगों के गलत हो रहे हैं, काफी लोग गलत हो रहे हैं। कोर, कोल एंड डनलप का मतलब ये नहीं है कि सब जगह आप वही लगा दें। मार्क्स बिल्कुल सारे एक नंबर के हैं सुमित। तो क्या आंसर है इसका? जे जी मार्गरीसन, ऑप्शन नंबर फोर, sociology approach. G Margerison ने बोला है कि आईआर जो है चेंज हो जाता है with changes in society. G Margerison. Ji Deepti, theory part के लिए सफिशिएंट है, उसके साथ आप बुक्स को पढ़िए, थ्योरी पार्ट के लिए मैराथन सफिशिएंट है। तो which of the following theory of labour welfare considers the basis for taking up welfare measures? Welcome Sumit. गलत हो रहे हैं तो क्या वो आंसर स्किप कर दीजिए अगर आपको नहीं आता। नीलम जी, अगर मैं टिक करके पीडीएफ अपलोड करूंगा तो फिर काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है जो पीडीएफ से अटेंड करना चाहते हैं दोबारा, इसलिए मुझे अलग से पीडीएफ देनी पड़ती है।
तो ये तो हम आंसर कर सकते हैं। The basis for taking up welfare measures is fear and compliance of state legislation by the employer. डंडा दिखा के ही काम होता है तो क्या है, मम्मी पुलिस बुला लेगी। Option 4 police theory. Next question, which of the following theory of labour welfare follows utilitarian approach? Utilitarian approach कौन सी थ्योरी फॉलो करती है? क्या आंसर है यहाँ पे? Functional theory, option 4, functional theory, utilitarian approach. Next question, next question, IR is that part of management which is concerned with main power of enterprises. जी यूटिलिटेरियन ट्रस्टीशिप नहीं है, वो तो पैटर्नलिस्टिक है, अपने आप को पिता मानो उसमें। तो 53, राहुल मैं बैक नहीं जा सकता हूँ इसमें, तो जो भी आंसर मैंने टिक किया होगा आप बैक वीडियो करके देख लेना। किसने बोला है कि IR is that part of management which is concern with the main power of enterprises, whether machine operator, skilled worker और मैनेजर। तो कौन सा है जो, किसने ये कहा है? इसका आंसर है बेथल एंड OTHERS. बेथल ने कहा है ये कि आईआर जो है वो एक पार्ट है मैनेजमेंट का, जहाँ पे मैन पावर ऑफ एंटरप्राइजेज, चाहे वो मशीन ऑपरेटर हो, स्किल्ड वर्कर हो, सबके लिए स्टडी किया जाता है। Bethell and others. Next question 54, कौन सा आर्टिकल है जो सिक्योर करता है the right to adequate means of livelihood for all citizens? Right to adequate means of livelihood for all citizens. 54, adequate means of livelihood, option number 1, article 39। ठीक है, आर्टिकल 39। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्टिकल 16 के अंतर्गत इनमें से कौन सा एक क्राइटेरिया नहीं है जिसके आधार पे भेदभाव नहीं किया जा सकता है? इनमें से कौन सा एक क्राइटेरिया नहीं है जिसके आधार पे भेदभाव नहीं किया जा सकता है? 55 का आंसर दीजिए। रेस, कास्ट, सेक्स या प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, किसके आधार पे भेदभाव किया जा सकता है? कहने का मतलब क्वेश्चन ये कह रहा है समानता में कौन सा नहीं आता है, तो किसके आधार पर भेदभाव किया जा सकता है? Option 4, place of employment, place of birth या रेजिडेंस पर किया जा सकता है, लेकिन प्लेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे नहीं किया जा सकता। ठीक है, next question, wages fund theory of wages has been proposed. जी, प्लेस ऑफ रेजिडेंस और बर्थ पे किया जा सकता है। तो wages fund theory of wages किसके द्वारा दी गई है? 54 का आंसर मैं पीछे जाके नहीं देख सकता, जिस पे मैंने टिक किया होगा आप देख लेना। तो वेजेस फंड थ्योरी किसने दी है? J S Mill, option 4, wages fund theory. Next question, which of the following IR system model adds end user as an actor and conveys that elements from the external environment converts convert into outputs which flow back into the environment through a feedback loop?
कौन सा मॉडल जो है वो कंज्यूमर को ऐड करता है एक एक्टर के रूप में, एंड यूजर या कंज्यूमर को, और कहता है कि वो जो फीडबैक देते हैं वो वापस से फीडबैक लूप के थ्रू आ जाता है। Craig's IR system model option 2, Craig's model option 2। हर जगह डनलप में आंसर है और हर जगह डनलप लगा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि सबका आंसर डनलप है। तो क्रेग्स आईआर सिस्टम मॉडल इसका आंसर है। Next question, Oxford approach of IR system is given by. Oxford approach IR system की किसके द्वारा दी गई है? तो ये तो सभी का सही है, फ्लैंडर। ऑक्सफोर्ड अप्रोच किसने दी है? Flander, option 3। Next question, conditions of service for change of which notice to be given comes under which schedule of Industrial Dispute Act 1947? Industrial Dispute Act 1947 के किस शेड्यूल में आता है conditions of service for change of which notice to be given? सबका आंसर डनलप लगा दोगे आप? आईआर में सारे काम डनलप ने थोड़ी करे हैं। डनलप और हॉक्सी ऐसा लग रहा है दोस्त हैं आप लोगों के, जहां ये मिलते हैं आप इन्हीं को लगा देते हो। आंसर है शेड्यूल 4 ऑप्शन 2, शेड्यूल 4 ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जो लॉ है वो related to regulation of establishment है?
Regulation of establishment. Sorry जी, नाश्ता कर रहा हूं मैं, अब हो गया है मेरा नाश्ता। तो कौन सा लॉ है जो रिलेटेड है रेगुलेशन? और डनलप का नाम अच्छा है क्यों, और किसी का नाम अच्छा नहीं है। तो देखिए रेगुलेशन कैसे देखते हैं, जो रेगुलेट करेगा। अभी तो कोड बन गए तो आसान है आपके लिए। प्लांटेशन जो किस में आएगा, सोशल सिक्योरिटी में आएगा। कंपनसेशन भी सोशल सिक्योरिटी में आएगा, वर्किंग कंडीशंस में आएगा कंपनसेशन। और ईपीएफ ये किस में आएगा, <clears throat> अलग। तो जो रेगुलेशन है और ये कौन से हैं, इनका जो डेफिनेशन है, डिवाइडेशन है, वो पियाली में दिया हुआ है। और अभी जो कोड बन गए हैं, कोड से भी आपके लिए आसान है। तो अगर रेगुलेट करने वाला पूछते हैं तो तीन ही है, ट्रेड यूनियन, डिस्प्यूट और स्टैंडिंग ऑर्डर, ठीक है। शेड्यूल पीडीएफ आईआर की मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ रेवाती। ऑल शेड्यूल्स करके मेरा वीडियो अवेलेबल है, उसको आप देख सकती हैं, उसमें सारे शेड्यूल मैंने दिए हुए हैं। तो सारे काम ऑलरेडी मैंने किए हुए हैं, आप देख सकते हैं, पहले प्लेलिस्ट में देखिए। जी मैथ्स क्लास के लिए बोल रहे हैं आप लोग, मैथ्स क्लास के लिए और साइंस क्लास के लिए। तो मैथ्स के कुछ टॉपिक्स मैंने पहले भी पढ़ाए हुए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए। टाइम एंड वर्क और percentage profit loss, S I C I, ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है, उनको देख लीजिए। फिर जो टॉपिक बचेंगे वो भी करा देंगे आपके, और साइंस का भी एक क्लास लेके करा देंगे। तो <clears throat> नेशनल लेवल ट्राईपार्टाइट बॉडीज कौन सी हैं इंडिया के लिए? दोनों हैं, इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस और स्टैंडिंग लेबर कमेटी, दोनों हैं, ठीक है, option 3। Next question, definition of IR, struggle for power as inherent features of IR, the study of process of control over work relations, ये किसने दी है? बिल्कुल बहुत वहां पे आंसर था, इसका आंसर दीजिए। Study for power as inherent feature of IR. तो पावर के लिए जो है स्ट्रगल चलता रहता है, और study of process of control over work relations, कौन वर्क रिलेशन पे कंट्रोल करेगा, इस प्रोसेस की स्टडी। शिवानी जी जाके देखिए आप प्लेलिस्ट में अवेलेबल है ऑल शेड्यूल्स।
सनशाइन मैथ्स के टॉपिक्स भी मैं आपको Strategy फॉर Mathematics में बता चुका हूँ, उस वीडियो को देखिए, सब कुछ मैं करा चुका हूँ। Strategy for Mathematics, Strategy for English, तो Mathematics वाले वीडियो में आपको मिलेगा। थैंक यू हेमंत तुड़। इसी तरह का कुछ पेपर रहेगा आपका खतरनाक, तो उसकी तैयारी पहले से आप देख रहे हो किस तरीके से रहेगा। आंसर है यहाँ पे Hyman, option number 4। Struggle for power is inherent feature of IR, the study of process of control over work relation किसने दिया है? IR। Next question, 4 systems of management in the field of IR. यहाँ पे डनलप ऑप्शन नहीं है, वरना 100% सब लोग डनलप ही लगाते। तो 4 सिस्टम्स ऑफ मैनेजमेंट किसने दिए हैं? अब डनलप नहीं है, अब देखिए किसको लगाना है, किसके द्वारा दिए गए हैं 4 सिस्टम्स ऑफ मैनेजमेंट। कल अगर आपने अटेंड किया था सब्जेक्ट वाइज टेस्ट तो उसमें ये क्वेश्चन था, वहां से आप आंसर दे सकते हैं। आंसर है Rensis Likert, option number 4। Rensis Likert के द्वारा बताए गए हैं 4 सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट। स्वाति जी सारे क्वेश्चन कराए हैं मैराथन में आपको, ठीक है। मैराथन क्लास के आप तो प्रेजेंट थी वहाँ पे, लाइव थी आप तो। लास्ट जो है हमारी लाइव क्लास उसमें मिलेगा आपको। अब INDUSTRIAL RELATION खत्म हो चुका है। Current affairs, committee for the draft new education policy is headed by, committee for the draft new education policy. कल भी गलत हुआ था तो देखिए जो मैराथन क्लास है जिसमें आप लाइव थे, लास्ट वाली क्लास, उसमें है ये सब। तो committee for the draft new education policy किसके द्वारा हेड की गई है? अब आप प्लूटो पे हैं कि धरती पे हैं तो आप ही बता सकती हैं। तो यहाँ पे क्या आंसर है? के कस्तूरी रंगन, ठीक है, के रंगराजन नहीं है, K Kasturirangan is the answer. Next question, Shramev Jayate योजना के लिए क्या सही नहीं है?
सॉरी, क्या सही है? तो श्रमेव जयते योजना के लिए क्या सही है? के कस्तूरी रंगन बिल्कुल सही। और यहाँ पे आपको आंसर बताना है श्रमेव जयते योजना के रेस्पेक्ट में क्या सही है। क्वेश्चन भले ही आपको टफ लग रहे हैं लेकिन जो कट ऑफ है वो वही रहेगी, 80 प्लस मार्क्स होने चाहिए। पिछला जो टेस्ट था FULL LENGTH TEST 16, उसमें थ्रेशोल्ड से ऊपर, कट ऑफ से ऊपर मार्क्स थे शिखा वर्मा, आर्यन, प्रशांत के और विकास पांडे। तो इन सभी के लिए जोरदार तालियाँ। और आप लोग भी ट्राई कीजिए कि अगली बार आपका नाम इसमें आए। तो श्रमेव जयते योजना से संबंधित क्या करेक्ट है? आंसर इज 5 1 2। श्रमेव श्रम सुविधा पोर्टल इसी में है और ministry of labour and employment के अंतर्गत ये आती है, लेकिन फॉरेन इन्वेस्टमेंट कोई अट्रैक्ट नहीं करती। ठीक है जी, बिल्कुल 120 में से नेगेटिव मार्किंग के बाद में 80 प्लस मार्क्स होने चाहिए। Next question, participatory guarantee scheme किससे रिलेटेड है? Participatory guarantee scheme, process of certifying organic products, capacity building for MSMEs, low interest rate credit scheme for farmers, higher education programme. Participatory guarantee scheme किससे रिलेटेड है? Participatory guarantee scheme, <clears throat> correct answer is option 1। Option 1, process of certifying organic products, option number 1। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेहा जी मैं कल आपको बता दूँगा, पूरा शेड्यूल दे दूँगा सब्जेक्ट टेस्ट का। ठीक है, तो अभी टेस्ट देखिए। सहकार प्रज्ञा जो इनिशिएटिव है उनमें से क्या सही है? सहकार प्रज्ञा इनिशिएटिव के लिए क्या सही है? Training modules which will be provided through TIFAC technology forecasting and assessment council, और it comes under ministry of agriculture and farmer welfare.
तो क्या आंसर है यहाँ पे, क्या सही है? सहकार प्रज्ञा। तो यहाँ पे ओनली टू सही है, ऑप्शन वन गलत है। जो ट्रेनिंग है वो टिफेक से नहीं एनसीडीसी से आती है, ठीक है, नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। तो एनसीडीसी से यहाँ पे ट्रेनिंग मॉड्यूल आता है और ministry of agriculture and farmer welfare के अंतर्गत ये आती है। तो ओनली सेकंड सही है। Next question, which of the following is not a member of ILO? इनमें से कौन जो है वो आईएलओ का मेंबर नहीं है? Australia, US, South Africa, Bhutan. ILO का मेंबर कौन नहीं है? 68 सभी का सही है। पहली बार पूरे टेस्ट में कोई क्वेश्चन है जो सभी का सही है। आईएलओ का मेंबर नहीं है भूटान। अपने पड़ोसी को आप अच्छी तरह से जानते हैं या फिर बाकी तीन को जानते हैं कि ये है। Next question, R K V Y, R K V Y यानी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना रफ्तार, आर के वी वाई रफ्तार के बारे में क्या सही है? आर के वी वाई रफ्तार के बारे में क्या सही है? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, implemented through state agricultural department to promote value chain addition linked production models. तो आर के वी वाई के लिए क्या सही है? ये भी काफी लोगों का सही है। Both are correct. Centrally sponsored scheme है लेकिन इंप्लीमेंट होती है स्टेट एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट से, प्रमोट करती है वैल्यू चेन एडिशन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसको दिया गया?
आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 पर्सन कैटेगरी में किसको दिया गया? उर्जित पटेल, सोनू सूद, राम लक्ष्मण श्रीवास्तव या राजेंद्र कुमार भंडारी। एससी बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021। अब सोनू सूद फेवरेट हो गया आपका, <laughs> जहां सोनू सूद मिल गया वो लगा दिया। आईआर में डनलप फेवरेट, यहाँ पे <clears throat> अमर्त्य सेन, सोनू सूद, ये लोग फेवरेट। लेकिन आज किस्मत थोड़ी अलग है, आपका फेवरेट आंसर नहीं है। राजेंद्र कुमार भंडारी आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021, <clears throat> राजेंद्र कुमार भंडारी। आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे ऑप्शन दिए जा सकते हैं, ध्यान रखें। किसने जीता है 2021 का पर्सन कैटेगरी में? राजेंद्र कुमार भंडारी। आंख बंद करके लगाएंगे तो गलत होगा, ध्यान रखिए। सक्षम पोर्टल किससे रिलेटेड है? सक्षम पोर्टल है, ध्यान दीजिएगा, सक्षम कैंपेन नहीं है। सक्षम पोर्टल किससे रिलेटेड है? सक्षम कैंपेन अलग है, सक्षम पोर्टल अलग है। ये तो फिर भी मैं आपको बता रहा हूं, वहां तो कोई ये भी नहीं बताएगा, ध्यान से पढ़िए। सक्षम पोर्टल किससे रिलेटेड है? Fuel conservation, creation of jobs, textile sector या ऑनलाइन एजुकेशन। मार्क्स नहीं आ रहे, लर्निंग हो रही है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। और बहुत सारे लोग तो चले गए इस चक्कर में कि भाई सही नहीं हो रहे हैं। पहले 84, 85 ऑनलाइन थे, अभी कम हो गए। तो अगर क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं तो छोड़ना नहीं चाहिए कभी। <clears throat> बिल्कुल ऐसे ही कंफ्यूज आपको यूपीएससी करेगी। तो सक्षम पोर्टल किससे रिलेटेड है? क्रिएशन ऑफ जॉब्स, ठीक है। सक्षम पोर्टल किससे रिलेटेड है? Creation of jobs. Next question, <clears throat> national agricultural higher education project, find wrong statement. अगर क्वेश्चन नहीं आते हैं, टफ है, तो और अच्छी बात है, आप कुछ सीख रहे हो, तो दोनों ही बातें अच्छी हैं।
बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है कि उनके मार्क्स आते हैं तो ही उन्हें मज़ा आता है, अगर उनके क्वेश्चन गलत होते हैं तो उन्हें लगता है पेपर गलत है। ऐसा नहीं होता। यहाँ तो आप फिर भी बोल सकते हैं क्योंकि मैं बैठा हूँ सामने, वहाँ पे आप किससे बोलेंगे, वहाँ तो कोई सामने मिलेगा नहीं आपको। तो हमेशा यही मान के करना है पेपर कि जो लिखा है वो सही है, उसी हिसाब से आपको आंसर देना है। आप ये लाएंगे मन में कि आउट ऑफ, अ, सिलेबस है या कुछ है, ऐसा है वैसा है, तो वहाँ तो कहने लायक भी नहीं रहेंगे, वहाँ तो <laughs> जो भी है बस वही करना है। तो वही चीज़ ध्यान में रखनी है। National agricultural higher education project के लिए रॉन्ग स्टेटमेंट क्या है? Implemented by MOHRD, 50% funded by World Bank, 50% by central government to provide high quality education to agri students. Answer है option number 1, implemented by MOHRD नहीं है, implemented by agri and farmer welfare है, बाकी सब सही है। ठीक है, इंप्लीमेंटेड बाय MOHRD गलत है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम किसान संपदा योजना कौन सी इंडस्ट्री के अंतर्गत आती है? पीएम किसान संपदा योजना, पीएम किसान संपदा योजना कौन सी इंडस्ट्री के अंतर्गत आती है? यहाँ भी सब कंफ्यूज हैं। <clears throat> और इसका आंसर है ministry of food processing industries, option number 2। ठीक है, Kisan Sampada ministry of food processing industries. Next question, inspire programme का कंपोनेंट कौन सा नहीं है? सब कंफ्यूज हैं, ये हो सकता है, ये हो सकता है, यही बोल रहे हैं। <clears throat> इस क्वेश्चन का मेरे ख्याल से आंसर कर सकते हैं आप 74 का। इंस्पायर प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। Scheme for early attraction of talents, scholarship for higher education, assured opportunity for research careers या एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल।
जी बिल्कुल, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर है। Eklavya model ministry of tribal affairs में आता है, इंस्पायर में नहीं आता है, ठीक है। Eklavya model residential school inspire programme का हिस्सा नहीं है। टेलीग्राम ग्रुप का नेम है Sumit UPSC EPFO, S U M I T UPSC EPFO. Next question है, सोलर चरखा मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बिल्कुल ट्राइबल एरियाज के लिए होते हैं एकलव्य मॉडल स्कूल। तो सोलर चरखा मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Ministry of MSME, ministry of new and renewable energy, ministry of skill development. और यहाँ भी सब कंफ्यूज हैं और इसका आंसर है MSME, option number 1, ministry of MSME, solar charkha mission, ministry of MSME. Next question, not for profit organisations क्या बनाती हैं इनमें से? तो चलिए, अब हर सब्जेक्ट आपको परेशान कर रहा है, शायद अकाउंटिंग ना करे। Not for profit organisations prepare audience poll. <laughs> Audience नहीं मिलेगी वहां पे आपको पोल करवाने के लिए, जो आंसर देना है आपको ही देना है। तो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन क्या बनाती हैं? Trading account, trading and profit and loss account, income and expenditure account या ऑल। ये लगभग सभी का सही है, सिर्फ एक दो लोगों का गलत है। क्या आंसर है? ऑल, ऑल, ठीक है, सॉरी ऑल बोल रहा हूं, income and expenditure, option number 3, income and expenditure account, option number 3, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नहीं 76 का 3 है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर है, ठीक है। Next question, A and B are partners in partnership firm without any agreement. A और बी जो हैं वो पार्टनर हैं विदाउट एनी एग्रीमेंट, कोई एग्रीमेंट नहीं है उनका। A has given a loan of 50,000 to the firm, A ने 50,000 का लोन दिया है फर्म को। At the end of the year loss was incurred in the business. अरे वो गलती से मैंने 4 लगा दिया, इन, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है, ठीक है, उसका आंसर। तो यहाँ पे क्या है, कॉन्फिडेंस को मत जाने दीजिए, पकड़ के रखिए। ये क्वेश्चन पढ़िए, इंपॉर्टेंट है। ए और बी जो है वो पार्टनर्स हैं, इसी तरह के क्वेश्चन वहाँ पे आएँगे आपके, तो इसको ध्यान रखना। सारे क्वेश्चन आज इस तरह के हैं कि आने लायक हैं, तो इनको बहुत ध्यान से आप कीजिए। ए और बी दो पार्टनर्स हैं और विदाउट एनी एग्रीमेंट के पार्टनर हैं वो। ए ने जो लोन दिया है पचास हज़ार का और लास्ट में हो जाता है लॉस। फॉलोइंग इंटरेस्ट में be paid to A by the firm. Very good Deepti. तो लॉस हो गया तो ए को क्या मिलेगा? ए को फिर भी सिक्स परसेंट पर एनम मिलेगा, ठीक है, लॉस होने के बाद भी। Option B is the right answer. Next question, the excess amount which, जी दोबारा दीजिए, तीन बार दीजिए, चार बार दीजिए, आपके पास पीडीएफ और वीडियो दोनों रहेंगे, लेकिन लाइव जो देते हैं <clears throat> तो फिर मजा अलग आता है। तो the excess amount which is which the firm can get on selling assets over and above the saleable value of its asset is called. बहुत सारे लोगों को आज का टेस्ट दे नहीं पा रहे हैं, इसलिए अनलाइक कर रहे हैं। देखिए आज अनलाइक कितने हैं। तो लोगों को जो क्वेश्चन नहीं आता है उनको लगता है कि भाई ये क्वेश्चन गलत है। ये सोच सिलेक्शन नहीं होने देती है, इस सोच से बच के रहिए। जो आपको नहीं आता वो गलत नहीं है, और जब यूपीएससी पूछेगी तो फिर कुछ कहने के लायक नहीं बचेगा। इसलिए बताइए कि एक्सेस अमाउंट जो अगर सेलेबल वैल्यू से ज़्यादा मिलता है तो क्या आंसर है? गुडविल, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। जो सेलेबल अमाउंट से ज़्यादा हमको मिल रहा है वो क्या है? Goodwill. Next question, what treatment is made of accumulated profits and loss on the retirement of partner? Retirement of partner पे क्या होता है प्रॉफिट्स एंड लॉसेस का? बिल्कुल सही, जो नहीं आता है वही एग्जाम में आता है। यूपी यूपीएससी <laughs> को अनलाइक कर देना, उससे क्या होगा? बिल्कुल यूपीएससी कुछ भी कर सकता है, वहाँ पे बैठ के आप उसको अनलाइक करना यूपीएससी को <laughs> तो क्या होगा उससे?
तो treatment made to accumulated profits क्या आंसर है? Option number 1, credited to all partners capital accounts in old ratio. ठीक है, ओल्ड रेशो में क्रेडिट कर दिया जाता है रिटायरमेंट से पहले। <clears throat> Next, preference share, in case the holders of these have a right to convert their preference share into equity share. जब आपको राइट मिलेगा कि आप कन्वर्ट कर सकते हो प्रेफरेंस शेयर को इक्विटी शेयर में, तो ऐसे शेयर्स को क्या कहा जाता है? Thank you Akshay. Rahul 79 के लिए बोल रहे हैं आप, मैं देख लूंगा इसका आंसर बताइए। प्रेफरेंस शेयर जिसको कन्वर्ट किया जा सकता है इक्विटी में, <clears throat> कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर जिसको आप कन्वर्ट कर सकते हो वो क्या कहलाता है? Convertible. Next question, as per Companies Act the balance sheet of a company is required to be presented in. As per Companies Act the balance sheet of a company is required to be presented in. Questions गलत थोड़ी होते हैं, वही तो मैं बता रहा हूँ आपको। <clears throat> जब UPSC में बैठेंगे तब भी सोचेंगे कि यार ये तो है ही नहीं, लेकिन क्या करें, वहां तो जो कह दिया वो फाइनल है। <clears throat> तो कौन सी फॉर्म में बैलेंस शीट लगानी होती है कंपनीज एक्ट के हिसाब से? It's vertical form, option number B, vertical form. Next question, which one of the following item is not a method of analysis of financial statement? Method या टूल नहीं है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के एनालिसिस का। हेलो आर्या, तो क्या आंसर है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के एनालिसिस का मेथड या टूल नहीं है। Trend analysis, statement of affairs, cash flow, comparative statement.
क्या आंसर है यहाँ पे? ये सब आपने पढ़ा हुआ है। ट्रेंड एनालिसिस भी करते हैं, कैश फ्लो भी करते हैं, कंपैरेटिव भी करते हैं, क्या नहीं करते हैं? Statement of affairs. Next question, option number 2 answer है। While calculating operating profit, which will be added to net profit? ये जो फोर्थ ऑप्शन है ये रिफंड ऑफ डेट है, ठीक है, ये बैड लिखने में आ गया है और ये रिफंड ऑफ डेट है, ठीक है। रुक्मणी 11 बजे से स्टार्ट है टेस्ट, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जब कैलकुलेट करेंगे तो क्या जोड़ा जाएगा नेट प्रॉफिट में? इसका आंसर है increase in general reserve, option number 2, increase in general reserve. Operating profit के लिए सेल ऑफ असेट भी नहीं जोड़ेंगे, इंटरेस्ट डेट कुछ नहीं, increase in general reserve. Next question, which of the follow statements not true about provisional? क्या था यहाँ पे? Which of the following states? Good afternoon Raj, good afternoon. नहीं, वहां पे जनरल रिजर्व ही है। इस क्वेश्चन में क्या है? क्वेश्चन में ये गूगल ने कुछ मिस्टेक कर दी है। Which of the following statements not true about, नहीं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में नहीं आता है वो। हाँ, यहाँ पे प्रोविजन आएगा, प्रोविजन, प्रोविजन आएगा यहाँ पे। प्रोविजन के लिए क्या सही नहीं है? अरे मैं टाइप करता हूँ तो गूगल अपने आप जो ऑटो करेक्ट करता है ना, उस वजह से दिक्कत है। तो कौन सा स्टेटमेंट जो है वो प्रोविजन के लिए सही नहीं है?
It is appropriation of profit, it is charge against profit, it is shown on the liability side, it is discretionary as a matter of financial prudence. तो प्रोविजन के लिए क्या सही नहीं है? नहीं, अभी क्वेश्चन करेक्ट हो गया है, वन मार्क्स बोनस की जरूरत नहीं है। प्रोविजन के लिए क्या सही नहीं है? 84 का आंसर दीजिए जल्दी। प्रोविजन है ये, प्रोविजन के लिए क्या सही नहीं है? बिल्कुल आप और मेहनत करें इसीलिए। तो इसका आंसर है it is a charge against profit, ये सही नहीं है, ठीक है। It is a charge against profit. Next question, if Ram's acceptance which was endorsed by us in favour of Salim is dishonoured then the amount will be debited in your books to. Answer option 2 है वहां पे। तो if Ram's acceptance which was endorsed by us in favour of Salim is dishonoured then the amount will be debited in your books to. तो क्या आंसर है 85 का? राम, किसको डिसऑनर करेंगे आप अपनी बुक्स में, किस पे करेंगे? डेबिट राम, ठीक है। Next question, which account will be debited in case wages are paid for installation of machinery? बिल्कुल राम वहां पे सही आंसर है। Which account will be debited in case of wages are paid for installation of machinery? Machinery account, installation account, wages account या कैश अकाउंट, कौन सा अकाउंट डेबिट होगा इंस्टॉलेशन के लिए? तो क्या आंसर है यहाँ पे? Machinery account, option number 1, ठीक है। Next question, X limited follows the written down value method of depreciating machinery year after year due to. जो एक्स लिमिटेड है वो हर साल डेप्रिशिएटिंग मशीनरी के लिए written down value method use करता है, तो इसका क्या कारण है? कंपेरेबिलिटी, कन्वीनियंस या कंसिस्टेंसी या ऑल?
बिल्कुल मशीनरी अकाउंट वहां पे आंसर है। तो इसका क्या आंसर है? कंसिस्टेंसी, ठीक है, कंसिस्टेंसी फॉलो करता है इसलिए हर बार एक ही रूल फॉलो करता है, consistency. Next question, when goods are invoiced to branch at invoice price the value of goods is adjusted by. When goods are invoiced to branch at a invoice price, the value of goods is adjusted by debiting goods sent to branch account, debiting branch account, debiting branch adjustment account, and debiting reserve stock account. क्या आंसर होगा 88 का? 88 का आंसर है option number 1, debiting goods sent to branch account. ठीक है, इनवॉइस प्राइस पे जब करेंगे debiting goods sent to branch account. Next question, stock left over taken by a coventurer. Stock left over taken by a coventurer क्या किया जाता है? Debited to joint venture, credited to joint venture, credited to joint bank account या credited to coventurer account. 89 का 2, credited to joint venture account. ठीक है, जॉइंट वेंचर अकाउंट में क्रेडिट होगा। Next question, which of the following is called special mention account? इनमें से क्या हैं जो स्पेशल मेंशन अकाउंट कहलाते हैं? <clears throat> NPA account, accounts which are exhibiting signs of stress but not NPA, accounts of value investor in a bank, accounts categorized by a bank manager for its specific branch. <clears throat> हंड्रेड के ऊपर ले जाइए लाइक को। तो स्पेशल मेंशन अकाउंट जो है, क्वेश्चन सारे बुक से ही हैं, ठीक है, एनसीईआरटी से हैं जी। एनपीए बनने से पहले के लिए स्पेशल मेंशन अकाउंट होता है। तो accounts which are exhibiting signs of stress but not NPA, इसका आंसर है question two, sorry option two. Next question, nail polish remover में क्या यूज होता है? एसीटोन, बेंजीन, पेट्रोलियम ईथर या acetic acid? Nail polish remover में क्या यूज होता है? साइंस आ गई है, जनरल साइंस। क्या आंसर है? Acetone, option number one. Next question, anti freeze element के रूप में ऑटोमेटिक इंजन्स में क्या यूज होता है? Ethylene glycol, option three, anti freeze element. Next question, wood spirit के नाम से जाना जाता है। वुड स्पिरिट, वुड स्पिरिट के नाम से जाना जाता है। Wood spirit, methyl alcohol, option number one. क्या जाना जाता है वुड स्पिरिट के नाम से? मेथिल अल्कोहल, ठीक है। Next question, which of the following is use to stop gum bleeding? Gum bleeding को रोकने के लिए क्या यूज किया जाता है? <clears throat> गम ब्लीडिंग को रोकने के लिए क्या यूज किया जाता है?
Nicotinamide, thiamine, ascorbic acid या विटामिन बी। जी पूर्णिमा, एनसीईआरटीज करनी है आपको। तो गम ब्लीडिंग को रोकने के लिए ascorbic acid option 3। Next question, kala-azar is communicated by. Kala-azar जो है वो किसके द्वारा फैलाया जाता है, संचारित किया जाता है? Black fly, sand fly, house fly या मॉस्किटो। काली मक्खी, सिकता मक्खी, घरेलू मक्खी या मच्छर। कालाजार ये current affairs में भी है, तो कालाजार किसके द्वारा फैलाया जाता है? सैंड फ्लाई ऑप्शन 2, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थायराइड ग्लैंड का वर्क क्या होता है? थायराइड ग्लैंड का वर्क क्या होता है? To control blood pressure, to control reproduction system, to control metabolism, to increase immunity. Thyroid gland के बारे में सभी लोग सही हैं आप, इसका आंसर है to control metabolism. Next question, useful part in coriander. धनिया में जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो क्या है? Root and leaves, flower and dry fruits, leaves and dry fruits, leaves and flowers. Useful part क्या है कोरिएंडर में? लीव्स एंड ड्राई फ्रूट्स, पत्ते और सूखे फल, ऑप्शन 3, ठीक है। Next question, ice is floating on water in a beaker, when ice melts level of water will. अच्छी बात है, कोई गलत नहीं है, इसका जवाब दीजिए। बर्फ अगर पिघल रहा है तो पानी का लेवल क्या होगा? पिघलने के बाद बढ़ेगा, घटेगा, सेम रहेगा, या पहले बढ़ेगा फिर घटेगा?
Simple question है, answer remains the same, level जो है वो सेम रहता है, ठीक है। Next question, pressure inside a soap bubble is, एक पान साबुन के बुलबुले के अंदर जो प्रेशर होता है वो मोर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, लेसर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, इक्वल टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, या हाफ ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। सेम रहेगा आदित्य जी, जब बर्फ पिघल जाएगा तो लेवल में चेंज नहीं होता है क्योंकि वो पहले ही उसी में था, ठीक है, पहले ही था उसी में, लेवल सेम रहता है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है तो एनसीईआरटी का, ये गलत हो सकता है साइंस में आप लोगों का। मोर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एक सोप बबल के अंदर मोर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। नेक्स्ट है, when a stone is brought from moon surface to earth surface, ये भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है फिजिक्स का। तो जब एक चाँद से पत्थर धरती पे लाया जाता है तो उसका मास चेंज होगा <clears throat> या मास चेंज नहीं होगा, वेट चेंज होगा, या फिर दोनों चेंज होंगे या दोनों सेम रहेंगे। <clears throat> बहुत ही basic question. Option two, mass किसी का कभी भी चेंज नहीं होता है, वेट ही चेंज होता है। वेट होता है एमजी, तो जी की वजह से वो चेंज हो जाता है, बिल्कुल। Next question, low level language का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है? वन बाय सिक्स जी होता है, तो जी से जब मल्टीप्लाई करेंगे एम जी तो चेंज होगा, ठीक है, मास सेम रहेगा, जी चेंज हो रहा है इसलिए वेट चेंज हो जाएगा, मास सेम रहेगा। तो लो लेवल लैंग्वेज का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है? <clears throat> असेंबली, सी, फोर्ट्रान या पास्कल, लो लेवल लैंग्वेज।
Assembly language option number 1। Next question, integrated circuit being used in which of the following generation? Integrated circuit जो है वो कौन सी जनरेशन में यूज किए गए? हाँ, को कंप्यूटर आ गया है, अब कंप्यूटर के क्वेश्चन है। सी लैंग्वेज हाई लेवल लैंग्वेज है, तो कौन सी जनरेशन में यूज हुआ इंटीग्रे-, इंटीग्रेटेड सर्किट? ये हुआ है थर्ड जनरेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एडवैक किसके द्वारा डेवलप किया गया है? एडवैक, तो एडवैक किसने डेवलप किया है? इसमें 1 और 3 में कंफ्यूज हूं मैं, तो आपने इन दोनों में से जो भी लगाया है, अगर इनमें से लगाया है तो देख लेना, इसका मैं बाद में बताता हूँ। एडवैक जो है जॉन वॉन न्यूमैन या जेपी एकर्ट, मैं देख के आपको बताता हूँ, ठीक है। Next question, which one of these is not a type of secondary memory? इनमें से कौन सा सेकेंडरी मेमोरी का एक टाइप नहीं है? ओके, देख लेते हैं इसको, एडवैक किसका है। तो सेकेंडरी मेमोरी का टाइप नहीं है रोम, रैम, डीवीडी या हार्ड डिस्क, सेकेंडरी मेमोरी का टाइप कौन सा नहीं है?
ओके, तो क्या आंसर है यहाँ पर? RAM, option number B. Next question, the speed of CPU is known as. CPU की स्पीड जो है वो किस नाम से जानी जाती है? Data width, band width, punch speed या क्लॉक स्पीड? सीपीयू की स्पीड किस नाम से जानी जाती है? क्या आंसर है? Clock speed, option number 2, clock speed option 2। चलिए मैथ्स स्टार्ट हो रही है। 52% लोग फेल हुए हिंदी में, 42% English में और 17 दोनों में। तो पास दोनों में पास कितने परसेंट लोग हुए? दोनों में पास कितने लोग हुए? क्या आंसर है 106 का? बिल्कुल पेन पेपर ले लीजिए। और अगर चेक कर लिया है किसी ने उसका ना, उसका आंसर जेपी एकट है तो जेपी एकट उसका मान लीजिएगा, जिसका सही, जिसने जेपी एकट लगाया हो उसका सही है। 23 इसका आंसर है, ठीक है। 52 प्लस 42 माइनस 17 करेंगे 77 आएगा। ये फेल हैं तो 23 कितने हैं? पास हैं। Next question, X and Y are number such that 65 X Y is a number divisible by 80, then find X plus Y. तो एक्स और वाई जो हैं वो ऐसे नंबर हैं जिसकी वजह से 65 एक्स वाई डिविजिबल है बाय 80, तो एक्स प्लस वाई क्या होगा? क्या आंसर है इसका?
Option six, sorry option number one answer है सिक्स, क्योंकि एट्टी से होना चाहिए तो लास्ट डिजिट तो वाई तो ज़ीरो होगा, एक्स एट से जाए इसके लिए एक ही ऑप्शन है सिक्स, ठीक है, तो आंसर है सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए और बी दोनों जो हैं वो डबल एफिशिएंट हैं सी से जब वो एक साथ काम करते हैं, और बी और सी जो हैं वो ट्रिपल एफिशिएंट हैं ए से जब वो साथ काम करते हैं। अगर तीनों मिलकर ये काम बारह दिन में करते हैं तो ए कितने दिन में करेगा? सारे एक्ट की मैंने वीडियो बना रखी है राजेश, शेड्यूल की मैंने सारे एक्ट की एक ही वीडियो है, ऑल शेड्यूल्स करके जो है। तो मैथ्स भी टफ लग रही है, संख्या कम हो रही है, अटेम्प्ट कीजिए। टफ होने का मतलब भागना नहीं होता। ए और बी जो है वो डबल एफिशिएंट हैं सी से, और बी और सी जो है ट्रिपल एफिशिएंट हैं ए से। अगर बारह दिन में काम कंप्लीट करते हैं तो ए कितने दिनों में करेगा? वन ज़ीरो एट, क्या आंसर होगा इसका? Forty eight days, option number one. और किसी का आया है? फोर्टी एट डेज, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुणाल ने पैंसठ हजार रुपये में कुणाल ने पैंसठ हजार रुपये में कुछ सामान खरीदा, उसको चौबीस परसेंट प्रॉफिट पे बेचा और फिर जो पैसा मिला उससे उसने बीस परसेंट लॉस पे कुछ बेचा, तो उसका टोटल प्रॉफिट या लॉस आपको बताना है। क्या आंसर है वन ज़ीरो नाइन का? किसी का आया वन ज़ीरो नाइन का आंसर, प्रॉफिट या लॉस? आंसर नहीं आ रहा है।
पहले 24% प्रॉफिट कीजिए, फिर 20% लॉस, अल्टीमेटली क्या आएगा? लॉस। और कितना आएगा? 52 rupees loss, option 3, 52 rupees loss आएगा। ठीक है, परसेंटेज में नहीं, 52 रुपीज लॉस आएगा। आप इसको 24% निकाल के फिर 20% लॉस कीजिए। 52 rupees loss, loss is the answer. Next question, A और बी ने सिक्स इज टू फाइव में, <clears throat> बिल्कुल सही, 52 rupees loss, option 3 is the answer. Next question, A और बी ने सिक्स इज टू फाइव में इन्वेस्ट किया और 7 महीने बाद ए ने उसका सारा पैसा निकाल लिया और बी ने आधा निकाल लिया। लास्ट में जो प्रॉफिट रेशियो डिसाइड हुआ वो फोर इज टू फाइव था। Then for how many months money of B was in business? तो बी का पैसा कितने समय तक बिजनेस में था? 87 रिव्यू करना है, ओके मैं देख लूंगा उसको। मैं सारे क्वेश्चन दोबारा से देखता हूँ आंसर की भेजने से पहले, तो मैं देख लूँगा, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> इसका बताइए। <clears throat> वेलकम आवाज, वेलकम। तो क्या आंसर है यहाँ पे? बी का पैसा कितने समय तक लगा हुआ था? रागिनी बोल रही है 12 महीने। आंसर है 14 मंथ्स, ऑप्शन 3। जी अमोल का आया है, आंसर है 14 मंथ्स। 14 मंथ्स बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> सिलोजिज्म। <clears throat> बिल्कुल, इसका बताइए 111 का क्या आंसर है? बोथ, बिल्कुल सही, ऑप्शन 3 बोथ यहाँ पे आंसर है, बोथ बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन 112, some harmoniums are instrument, some instrument are flute, some flutes are instrument, some harmoniums are flutes. 112 का क्या है? 112 का answer one only one follows, बिल्कुल सही, option number 1, one follows, second follow नहीं होता, only one follows. Next question, A B और सी पार्टनर हैं, ए ने 4000, बी ने 6000 लगाए स्टार्टिंग में, बी ने 6000 लगाए और 4 महीने बाद 4000 बढ़ा दिए। सी ने शुरू में 8000 लगाए और 9 महीने बाद 2000 निकाल लिए। If profit at the year end was 16,950, profit जो था एंड में वो 16,950 था ईयर एंड पे, तो प्रॉफिट ऑफ सी आपको बताना है। आज का जो पेपर है वो एक बिल्कुल बैलेंस पेपर है, जैसा आपको देखने को मिल सकता है 5 सितंबर को, तो इसको आप स्टैंडर्ड मान के प्रिपरेशन कीजिए, इसी तरह का पेपर आपको देखने को वहाँ पे मिल सकता है। तो क्या आंसर होगा यहाँ पे 113 का? 6750 होगा। देखिए कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक हुई होगी, 6750 होना चाहिए।
जी 6750 इसका आंसर होना चाहिए। कुछ प्रॉब्लम हुई है, कुछ मिस्टेक हुई है, देखिए उसको। 6750 यहाँ पे आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फ्लाइट में 600 किलोमीटर एवरेज स्पीड थी प्लेन की। जी मैथ्स का सॉल्यूशन मैं दे दूंगा, बिल्कुल 6750 वहाँ पे आंसर है। मोर मैराथन क्लासेस अर्नब आप बोल रहे हैं, किस सब्जेक्ट के लिए बोल रहे हैं? तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, इसको तो बता सकते हैं। 600 किलोमीटर स्पीड थी, 200 किलोमीटर कम की गई, और पीछे देखो, पीछे देखो, जिससे 30 मिनट बढ़ गए साइंस के लिए। ओके, तो 30 मिनट बढ़ गए। ओरिजिनल लेंथ ऑफ फ्लाइट क्या है? Polity जी, ओरिजिनल लेंथ ऑफ फ्लाइट का मतलब ये यहाँ पे ओरिजिनल लेंथ टाइम की आपको बताना है। 1 घंटा, बिल्कुल सही, 1 घंटा। पहले वो 600 की स्पीड से जाने वाली थी, 400 कर दी तो 1.5 घंटे लग गए, ठीक है। तो आंसर क्या है? 1 घंटा। Next question, area of a triangle having 8 centimetre. Polity के लिए ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है, उसको मैं कंबाइन करके आपको दे दूंगा। Polity की क्लास अभी भी आप देखेंगे तो Playlists में आपको मिल जाएगी और उसको मैं कंबाइंड करके आपको दे दूंगा। तो 8 सेंटीमीटर उसकी बेस है, क्या आंसर होगा?
सोलह पाई, बिल्कुल सही, option 3। Next full length test next Saturday होगा, नेक्स्ट संडे होगा 11 बजे, हर संडे को होता है ये, ठीक है। तो 16 पाई बिल्कुल सही। चलिए काफ़ी लोगों का आंसर आया इस बार, अभी तक तो आप कंफ्यूज थे मैथ्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 मिलीमीटर जो सर्कुलर शीट है वो एक सॉलिड मेटल स्फीयर को बना, अ, पिघला के बनाई गई है, जिसका रेडियस था 3 डेसीमीटर। आपको शीट का डायामीटर बताना है, शीट का डायामीटर आपको बताना है। तो मैथ्स टफ लग रही है आज, लेकिन इसी तरह की आएगी, तो इतनी तैयारी आप रखिए। क्या आंसर होगा? 1 मिलीमीटर सर्कुलर शीट पिघला के बनाई गई है एक मेटल स्फीयर को, जिसकी रेडियस है 3 decimetre. Find diameter of the sheet. 12 metre diameter पूछा है, तो आंसर क्या होगा? 12 मीटर, ठीक है। Next question, a hollow cylinder is closed at both ends if radius of base is half of the length of its height. जी 12 मीटर आंसर होगा। यहाँ पे बताइए, एक खोखला बेलन है जो दोनों साइड से बंद है, बेस की जो रेडियस है वो हाइट की हाफ है, टोटल सरफेस एरिया है 924, आपको हाइट ऑफ सिलेंडर बतानी है। हाइट ऑफ सिलेंडर, क्या आंसर है 117 का? 14, ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, next question, a pipe can fill a tank in 10 hours, but after 5 hours it was found that a hole is there in the bottom. 10 घंटे में एक पाइप टैंक को भर सकता है, लेकिन 5 घंटे बाद ये पता लगा कि एक छेद है बॉटम में जिसकी वजह से वो नहीं भर रहा है और उसको बंद कर दिया गया। <clears throat> इसके बाद टैंक 7 घंटे में भर गया, तो ये होल पूरे भरे टैंक को कितने टाइम में खाली कर सकता है? क्या आंसर होगा 118 का? 35 घंटे। ठीक है, 35 घंटे आंसर है। Next question, find different number of words can be made, यहाँ पे बी आएगा, can be made, can be made by the letters of word orange. Orange से कितने वर्ड्स बनाए जा सकते हैं अगर हमेशा स्टार्ट हो विद अ वोवल, एक स्वर से शुरू हो हमेशा, तो ऐसे कितने शब्द बनाए जा सकते हैं ऑरेंज से?
क्या आंसर है इसका? 360, ऑप्शन 3। फर्स्ट प्लेस को भरने के लिए 3 ऑप्शन हैं, ओ, ए और ई, ये 3 वोवल हैं, तो <clears throat> 3 ऑप्शन है और उसके बाद में फैक्टोरियल 5। आंसर क्या है? 360। Next question, probability of getting number 3 और 4 in a random throw of dice. 3 या 4 नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या है? जब और होता है तो क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं, तो one by six plus one by six, two by six यानी वन बाय थ्री। ठीक है, क्या आंसर होगा? One by three. कौन से क्वेश्चन को समझाना है? तो ये आपका टेस्ट एंड हो गया है और जो भी आपके मार्क्स हों आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैथ्स की क्लास <laughs> लेनी है, मैथ्स की क्लास जो पहले मैंने दी हुई है उनको मैं कंबाइन कर देता हूँ, उसके बाद जो टॉपिक्स बचे हैं उनकी क्लास ले लेंगे। तो आपका टेस्ट जो है फिनिश हो गया है और जो भी आपके मार्क्स हों आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बिल्कुल फीवर है तो इलाज कीजिए जी, वीडियो अपलोड कर देता हूँ मैं। तो चलिए जो भी आपके मार्क्स और एक्सपीरियंस हों आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। नंबर सिस्टम ओके जी, क्वेश्चंस मैं रिव्यू कर लूँगा। ओके, मैं क्वेश्चन रिव्यू कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। अकाउंट्स में ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, मैं रिव्यू कर लूँगा और जो भी है आपको बता दूँगा। आप जो भी आपके 120 में one by six plus one by six करना है आपको थ्री और फोर के लिए। और जहां आता है या आता है हिंदी में तो ऐड किया जाता है, ठीक है, या आता है तो ऐड किया जाता है, और आता है तो मल्टीप्लाई किया जाता है। Welcome Akshay, welcome welcome जी। 84 87 मैं सब देख लूँगा। तो चलिए आपके जो भी मार्क्स एंड एक्सपीरियंस है वो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। जुड़ने के लिए धन्यवाद और good afternoon, good bye. Hope आप सबका दिन अच्छा जाए। जय हिंद।